PREVIOUS YEAR QUESTION की सीरीज में हम स्टार्ट करने जा रहे हैं GEOGRAPHY। GEOGRAPHY में भी क्लाइमेटोलॉजी। इस सीरीज में क्वेश्चन इस तरह अरेंज हैं जहां सिमिलर सिमिलर नेचर के क्वेश्चंस हैं और उन सिमिलर क्वेश्चन के नेचर से हमें यह आइडिया लगेगा कि UPSC कैसे क्वेश्चन पूछ रहा है। इससे हमें PREVIOUS YEAR QUESTION पर जो है कमांड होना जो है उस पर हमें पता लगेगा। इस सीरीज में पहला जो क्वेश्चन है क्लाइमेटोलॉजी में, क्वेश्चन है a layer in the earth atmosphere called ionosphere facilitates radio communication. Why? Presence of ozone causes the reflection of radio waves to the earth. Second, radio waves have a very long wavelength. Which of the statement given above is or are correct? अगर सिंपली हम देखेंगे इस क्वेश्चन को तो हम इस क्वेश्चन में यह मार्क करने की कोशिश करेंगे कि स्टेटमेंट कौन सा सही है या कौन सा गलत है। बट स्टेटमेंट यह पूछ रहा है कि आयनोस्फीयर जो है वह फैसिलिटेट्स क्यों करता है रेडियो कम्युनिकेशन को। तो यह स्टेटमेंट तो हम गलत कर देंगे कि यह आयनोस्फीयर है जो फैसिलिटेट्स करता है, न कि ओजोन लेयर का प्रेजेंस स्ट्रेटोस्फीयर में, समताप मंडल में, गलत है। बट इस ट्रैप में हम कभी भी ट्रैप हो सकते हैं कि क्वेश्चन यह पूछ रहा है कि रेडियो कम्युनिकेशन अर्थ के जो एटमॉस्फेयर में लेयर है उससे क्यों होता है। क्वेश्चन यह नहीं पूछ रहा है कि स्टेटमेंट कौन सा सही है, इसका रीजन फर्स्ट स्टेटमेंट या सेकंड स्टेटमेंट है कि नहीं, यह क्वेश्चन पूछ रहा है। तो क्या यह रीजन है? इन जनरल, जनरल यह स्टेटमेंट सही, बट क्या रेडियो वेवलेंथ का जो है वेरी लॉन्ग होना इसका रीजन है? नहीं है। यह थिंकिंग UPSC ने पूछी है और इसी थिंकिंग पर UPSC ने नर्मदा और ताप्ती पर भी क्वेश्चन पूछा है कि Narmada and Tapti do not form a delta, why? अब वहां पर स्टेटमेंट नर्मदा और ताप्ती के बारे में सही है, बट जो UPSC ने क्वेश्चन दिया है वो पूछा था वाई। तो यहां पर इस तरह हमें यह नजर रखनी है कि इसने क्वेश्चन वाई पूछा है, क्वेश्चन ने यह नहीं पूछा है कि स्टेटमेंट कौन सा सही है। यह थिंकिंग हमें कैच करना है। इस क्वेश्चन का आंसर है डी। हमें इन PREVIOUS YEAR QUESTION से यह पता नहीं करना कि और यह रट्टा नहीं मारना कि यह क्वेश्चन आया हुआ है। उन क्वेश्चन से और इन क्वेश्चन के स्टेटमेंट से हमें नॉलेज भी गेन करना है, तो हमें यह भी गेन करना है कि वह क्वेश्चन कैसे पूछ रहा है, हमारी साइकोलॉजी को वह कैसे ट्रैप कर रहा है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं कि नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है। जो नेक्स्ट क्वेश्चन है वो है कि jet aircrafts fly very easily and smoothly in the lower stratosphere. What could be the appropriate explanation? First, there are no clouds or water vapor in the lower stratosphere. There are no vertical winds in the lower stratosphere. Simple ये क्वेश्चन है और यहां पर जब हम क्वेश्चन करेंगे तो क्वेश्चन में हमें यह देखना है कि क्या इसने करेक्ट पूछा है कि नॉट करेक्ट पूछा है। इसने करेक्ट पूछा है और जेट एयरक्राफ्ट जो है स्ट्रेटोस्फेयर में स्मूथली जब फ्लाई करते हैं उसका रीजन पूछा है। तो ये स्ट्रेटोस्फेयर है, ये स्ट्रेटोस्फेयर आपके थर्मोस्फेयर के ऊपर है और इसके बाउंड्री पर है आपका जो है ट्रोपोपॉज, जहां पर जो है टेम्परेचर वेरिएशन नहीं है। तो यहां पर जो है आपका वाटर वेपर जो है वह नहीं होते हैं और as you move up water vapour जो है कम होते रहते हैं। तो इसके कारण यहां पर क्लाइमेटिक वेरिएशन नहीं होते हैं और इस कारण यहां पर एयरक्राफ्ट फ्लाई करते हैं और नो वर्टिकल विंड्स हैं तो कोई भी विंड शेयर इफेक्ट नहीं होगा। तो इन दोनों कारण, और यह है स्टेटमेंट, यह क्वेश्चन इजी है, इस क्वेश्चन का आंसर है सी। यहां पर कोई थॉट नहीं है जो हमें यहां पर देखना हो। नेक्स्ट क्वेश्चन अगर हम देखें तो UPSC का नेक्स्ट क्वेश्चन, जैसे उसने जेट स्ट्रीम पर क्वेश्चन पूछा है, स्ट्रेटोस्फेयर पर पूछा है, तो यही सिमिलर एक क्वेश्चन है। Consider the following statement, jet stream occur in the northern hemisphere only. Only some cyclone develop an eye. Third, the temperature inside the eye of a cyclone is nearly 10 degree centigrade lesser than that of the surrounding. अब इन क्वेश्चंस को करने के लिए हमारी स्ट्रेटजी यह होना चाहिए कि पहला स्टेटमेंट हम पढ़ें, फिर यहां नीचे जाएं, सेकंड पढ़ें, फिर नीचे जाएं, थर्ड पढ़ें, फिर नीचे जाएं। अगर फर्स्ट स्टेटमेंट देखते हैं, हमें क्या होता है जब हम बुक्स पढ़ते हैं, जब क्वेश्चन पढ़ते हैं, तो हम यह याद करने की कोशिश करते हैं कि हमने पढ़ा क्या है। बट एक्चुअली इन एमसीक्यूज में हमें यह रिलेट करना है कि हमें कुछ पता है। अगर, अगर समथिंग हमें पता है तो उसके बेस पर इस स्टेटमेंट को हम राइट और रॉन्ग कैसे प्रूव करें। फॉर एग्जाम्पल, जब हमने जेट स्ट्रीम पढ़ा है तो हमने एक डायग्राम पढ़ा होगा जेट स्ट्रीम्स का, नॉर्दर्न हेमिस्फीयर में भी है तो हमें साउदर्न हेमिस्फीयर का भी डायग्राम पढ़ा है। अगर वह हमें एग्जाम में याद आता तुरंत हम कहेंगे ये स्टेटमेंट रॉन्ग होगा। अगर ये स्टेटमेंट रॉन्ग होगा तो वन नहीं होगा, डी नहीं होगा और ऑप्शन फिर बचता है two three and two only, two three and two only. अब इस पे आगे क्या बढ़े, सेकंड है only some cyclone develop an eye, the temperature inside the eye of an cyclone nearly 10 degree lesser than that of the surrounding. Surrounding है, ये आई है, अगर सराउंडिंग का टेम्परेचर 28 डिग्री सेंटीग्रेड है तो इसका मतलब टेम्परेचर है 18 डिग्री सेंटीग्रेड। यही स्टेटमेंट पूछ रहा है, क्योंकि एग्जाम में कंफ्यूजन क्या होगा, जो तुम में से भी कई लोगों को हुआ होगा कि यहां 18 है तो यहां 28 होगा, और इसको सोचकर क्वेश्चन को क्या कर दोगे, सही कर दोगे। अब यह क्वेश्चन पूछ रहा इतना लेसर, हां आई जो है टेम्परेचर कम रहता है, काम एरिया है आई वॉल के मुकाबले, बट अगर इतना टेम्परेचर डिफरेंस होगा, क्योंकि यह सोचना है पहला तो इस, अगर यह सोचा है तो इस वे से रॉन्ग कर सकते हो कि साइक्लोन तो लो प्रेशर एरिया है तो इतना डिफरेंस नहीं होगा, और आई में जो है टेम्परेचर जो है ज्यादा होना चाहिए। कई लोग तो यह सोचेंगे, हो सकता है वो सोचकर कह देंगे थर्ड गलत हो और सेकंड ओनली मार दें, बट यह उल्टा है, आई जो है उसका टेम्परेचर ज्यादा होता है, बट सरफेस पर यह टेम्परेचर डिफरेंस इतना भी नहीं होता। यस, अपर लेयर में वह डिफरेंस ज्यादा होता है, बट एग्जाम में अगर हम यह थिंकिंग भी करते हैं तो इस स्टेटमेंट के बेसिस पर भी इसको थर्ड को रॉन्ग कर सकते हैं। अब यहां पर कंफ्यूजन होगा, जितने हमने साइक्लोन्स पढ़े हैं वहां हमने आई देखी है, बट हरिकेन, बेगयू, ये सब भी तो साइक्लोन्स के टाइप हैं, और जरूरी नहीं कि वहां पर आई डेवलप हो, थंडरस्टॉर्म भी तो जो है आपके साइक्लोन्स का एक टाइप है, आपका टोर्नेडो भी तो इसी का एक टाइप है। अगर वह एग्जांपल सोच लेते हैं तब भी सोच पाएंगे कि यस सेकंड डेफिनेटली राइट है, बट थर्ड में अगर नहीं पहुंच पाते हैं तो हमें यहां पर यह 50-50 प्रोबेबिलिटी क्वेश्चन है। अब अगर वहां पर यह 50-50 बचता है और थर्ड को आप एलिमिनेट नहीं कर पाते हैं तो आपको इसे सेकंड और थर्ड राउंड में क्वेश्चन करना है। और अगर एग्जाम से पहले हमने यह देख लिया है कि हमारी स्ट्रेंथ GEOGRAPHY है, तो हमें एग्जाम में जब रिस्क लेना है तो ऐसे क्वेश्चन में हम फिर रिस्क लेंगे। बट इसका आंसर जो है वो है सी, टू ओनली। यह क्वेश्चन 2020 PRELIMS का है और 11 से 20 तक UPSC ने GEOGRAPHY के मिनिमल क्वेश्चन पूछे थे, परंतु 2021 में उसने बहुत से क्वेश्चन पूछे हैं। इसका मतलब UPSC जो अनप्रेडिक्टेबल है उसमें कोई एरिया आप लीव नहीं कर सकते, सभी एरिया की आपको होलिस्टिक प्रिपरेशन करना है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है 2012 का, और इसी सिमिलर आगे जो क्वेश्चन है वो El Nino, Indian Ocean dipole वगैरह के हैं, जो हम नेक्स्ट लेक्चर में डिस्कस करेंगे। तो अभी का क्वेश्चन क्या है? Normally the temperature decreases with the increase in height from the earth surface because जब GEOGRAPHY में क्वेश्चन आता है तो हम इन क्वेश्चंस को हवा में करने की कोशिश करते हैं, बट जब GEOGRAPHY और जब स्पेशल डायमेंशन का क्वेश्चन, स्पेशल डायमेंशन का क्वेश्चन हो तो हमें डायग्राम बनाकर रिलेट करके क्वेश्चन करना है। जैसे 2021 में जो क्वेश्चन आया ईस्टर्न और वेस्टर्न जो है ओशियन का, तो कई लोगों को आते हुए भी उन्होंने क्वेश्चन रॉन्ग किया, जो हम आगे की सीरीज में देखेंगे नेक्स्ट लेक्चर में। वो क्यों किया? क्योंकि हमने डायग्राम नहीं बनाया। अगर ये क्वेश्चन है तो सिंपली ये कह रहा है एज वी मूव अप, जब अप जाते हैं तो टेम्परेचर डिक्रीज होता है, जो हमें पता है, जो हमें पता है lapse rate. Why the atmosphere can be heated upward only from earth surface. अब कई लोग क्या करेंगे, इस ओनली वर्ड को देखकर कहेंगे गलत है। ओनली का मतलब यह नहीं है गलत है, ओनली और ये जो एक्सेप्शनल वर्ड्स हैं दैट मींस हमें उन पर एक्स्ट्रा अटेंशन देना है और उसके बारे में जो रिलेटेड नॉलेज है उसके बेसिस पर हमें यह देखना है कि सही है कि नहीं है। अगर हम अर्थ की बात करें तो यहां पर जो आपकी यह शॉर्टवेव रेडिएशन है, इससे अर्थ की हीटिंग होती है, earth like a black body यह वार्म होती है और इससे जो रेडिएशन निकलती है लॉन्ग वेव रेडिएशन, जो टेरेस्ट्रियल रेडिएशन है, उनके कांटेक्ट में जो यह लेयर आती इसी की वजह से हीटिंग होती है। और यही कारण है कि near by the earth surface temperature ज्यादा होता है और एज वी मूव अप यह लॉस होता रहता है, तो यह रीजन सही है। बट कई लोग इस ओनली को मानकर इसी फर्स्ट को ही क्या कर सकते हैं, रॉन्ग कर सकते हैं। मान लीजिए किसी ने फर्स्ट को रॉन्ग कर दिया, फिर भी उसको स्टेटमेंट आगे पढ़ने हैं। There is more moisture in upper atmosphere. आप अपर एटमॉस्फेयर में जाते हैं तो आपका मॉइस्चर क्या होता है, डिक्रीज होता है। मैक्सिमम मॉइस्चर आपके क्या है, सरफेस के पास। अगर आपने यह मान लिया कि रॉन्ग था, परंतु यहां पर सेकंड में आपको पता लगेगा कि नहीं, यह तो रॉन्ग ही है। अगर आप इसको रॉन्ग करते 2 एंड 3 को, 1 2 3 को, और फर्स्ट आप पहले ही रॉन्ग कर चुके थे जब आपने सोचा कि ये पहला ही गलत होगा, इसका मतलब जब आप इस तरह करते हैं तो आपको तुरंत पता लगता है कि नहीं, पहले मैंने सोचा था वो गलत था। तो that means there is a contradiction, there is contradiction. और इस कॉन्ट्राडिक्शन से फिर हो सकता है कि फर्स्ट को फिर आप दोबारा सोचो। सो यहां पर सेकंड डेफिनेटली रॉन्ग है, फर्स्ट के बारे में आप अभी अज्यूम नहीं कर सकते, तो answer either should be A, either should be C, 1 only और 1 एंड 3 ओनली। थर्ड स्टेटमेंट क्या है, the air is less dense in the upper atmosphere.
अर्थ है, इसकी ग्रेविटी है, ग्रेविटी के कारण मैक्सिमम एयर यहां पर है और एज वी मूव अप वहां पर आपका ग्रेविटी जो है ज्यादा से ज्यादा कैप्चर नहीं कर पाती, तो एज यू मूव अप आपकी डेंसिटी क्या होती है, डिक्रीज होती है। और, और आपको यह डायग्राम भी पता होगा डेंसिटी का, इससे भी आप कह सकते हैं थर्ड सही है। तो अगर आपका वन सही नहीं था बट थर्ड प्रूव कर देते हैं तो ऑटोमेटिकली आंसर इसका सी आता है। इस तरह UPSC के जो है क्वेश्चन किए जाते हैं एग्जाम हॉल में भी। क्वेश्चन जो है इन UPSC PREVIOUS YEAR से हमें यह सीखना है कि थिंकिंग क्या है, एग्जाम हॉल में जब हम बैठे हैं तो हमें क्वेश्चन कैसे करना है, हमारा माइंड जो है वहां कैसे चल रहा है। 2021 में कई लोगों ने एग्जाम दिया होगा, एग्जाम में वो क्वेश्चन टफ लग रहा होगा परंतु रूम पर वही क्वेश्चन इजी लग रहा है, because ultimately those two hours are more important rather than आपने क्या पढ़ा है, आपने क्या पढ़ा है। और उसी के लिए हमें PREVIOUS YEAR क्वेश्चन जो है उनका प्रैक्टिस, उनका थॉट प्रोसेस यह सिखाता है कि वहां एग्जाम हॉल में हमें अपने माइंड को कैसे ट्यून करना होगा। इसी सीरीज को हम कंटिन्यू रखेंगे। फर्स्ट हम THECORE करेंगे और इसके लेटर ऑन अदर सब्जेक्ट जो है उनको कंप्लीट करेंगे। यहां पर कुछ सिलेक्टिवली क्वेश्चन नहीं लिए, अपितु सारे जो THECORE के क्वेश्चन है वह लिए गए हैं और ये बुकलेट जो है वो आपको लास्ट में अवेलेबल हो जाएगी ताकि एक साथ आप उनको प्रैक्टिस कर सको। ये 2011 से 2020 और 21 के क्वेश्चन की सीरीज है, क्वेश्चन की सीरीज है जो हम प्रैक्टिस कर रहे हैं।